हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ गौरवर आप देखने हमारे चैनल रवनीन फोटेक फाइनली रेड्मी नोट 6 प्रो के लिए मैं आपको बता दू कि आज लगभग तीन बजे के बाद जो यह अपडेट था यह पार्सियल अपडेट था यह सभी यूजर के लिए अपडेट नहीं था तो यहां पर जैसे कि आपको पता होता है कि जो सौमी की पॉलिजी से उसके अंदर जो पहले अपडेट ओटी में दिये जाते हैं वो कुछ रैंडम यूजर को दिये जाते हैं और यहां पर वो जो अपडेट होता है वो पार्सियल होता है अगर आप उस ताइम में अपडेट नहीं कर पाएंगे तो फिर आपको अपडेट करने के लिए फिर से 7-10 डेज का वेट करना होगा मैं आपको कम्मुनिटी में जाकर दिखा देता हूं कि रेड्मी नोट 6 प्रो के लिए अपडेट आया है कि ने क्योंकि यहां पर जब भी कोई अपडेट यहां पर सेर किया हुआ है दो तीन जगह पर मैंने देखा है और मैं आपको रॉम के सेक्शन में लेकि जाओंगा और दिखाओंगा कि यहां पर रेड्मी नोट 6 प्रो के लिए कितने एंबी का यहां पर अपडेट आपको देखने को मिल जाता है और क्या चेंज लोग आप को देखने को मिल जाता है और यहां पर कुछ यहां पर लिंक भी दिया गया है लेकिन मुझे नहीं लगता है कि यह जो लिंक है अभी यह जो रॉम है भी यह यहां पर वर्क करने वाला है तो आप यहां पर अपने में चेक करें अगर आपको अपने में नहीं मिलता है तो मै ओफिस्यल साइट से आपके लिए जैसे कि मैंने पिछले वीडियों बताये था कि in.my.com पर जाकर भी आप टाउन्लोड करके मैंनोली अपडेट कर सकते हैं और मैं ट्राइ करूंगा कि जो इसका ओफिस्यल रॉम है वह मैं डिस्क्रिस्टन में जितना जल्दी हो सके मैं प्रोवाइड कर बात सकूं तो एंफ इंफॉर्मेशन था Redmi Note 6 Pro के लिए MIY11 के स्टेवल अपडेट रॉलाट करना इस्टार्ट कर दिया गया है अगर आपके पास Redmi Note 6 Pro है तो आप कमेंट जरूर करना कि आपको यह अपडेट मिला या फिर नहीं इसके लाब बहुत सारे ऐसे डिवाइस है जिसमें से पार्सिल अपडेट बहुत पहले कि सकेंड फेस भी अब यहाँ पर एंड होने वाला अकल तो वेट करने के बाद देखते हैं क्या इंफोर्मेशन निकल कर आता है अगर आपको यह वीडियो पसंदा वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही सब्सक्राइब करते रहें तो फिर मिलते एक नहीं वीडियो के साथ